हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. बहुत सारी एक्शन मूवीज़ बनती हैं जिसमें हम मेल प्रोटैगनिस्ट को देखते हैं और बहुत सी कम ऐसी एक्शन मूवीज़ बनती हैं जिसके अंदर ढंग की एक्शन सीक्वेंसेस होते हैं, पर्पस होता है, जिसके अंदर एक फीमेल प्रोटैगनिस्ट होती है जो कि इतना दमखम रखती है कि किसी को भी हरा सकती है। अभी रिसेंटली हमने Dhaakad देखी और Dhaakad में हमने देखा कि किस तरीके से स्टोरी लूज़ होने की वजह से, वो प्रिपरेशन ना होने की वजह से लोगों ने उसको पसंद नहीं किया। तो क्या interceptor जो कि नेटफ्लिक्स के ऊपर आई है वो भी उसी जोन के अंदर है या फिर ये कुछ अलग है, उसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। इसके जो एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर हैं वो हैं chris hemsworth और वो हैं थॉर भैया। वो इसीलिए हैं क्योंकि उनकी जो वाइफ हैं वो इसके अंदर मेन लीड कर रही हैं, elsa pataky. और ये इसके अंदर जे जे बनी हुई हैं, जे जे कॉलिंस। और ये कैप्टन जे जे कॉलिंस का काम है कि उनको एक न्यूक्लियर interceptor बेस की प्रोटेक्शन करनी है। और इसका बेस का काम होता है कि अगर कोई इस देश के ऊपर यानी यूएस के ऊपर मिसाइल्स फेंक दे तो ये interceptor उसको रोकने की कोशिश करता है। एक सीक्रेट लोकेशन पे पैसिफिक ओशन के मिडल में होता है। तो जो विजुअल्स आपको दिखेंगे काफ़ी बढ़िया दिखेंगे, कुछ कुछ टेक्नोलॉजिकल एलिमेंट आपको अच्छे लगेंगे। एक बैकग्राउंड टू सेटअप जे जे कॉलिन का कैरेक्टर की वो क्यों यहाँ आ जाती है और उसके साथ बैकग्राउंड में क्या हुआ होता है, और उसका जो कैरेक्टर है वो टफ है, नो नॉनसेंसिकल है, वो अपने करियर के ऊपर भी खेल जाएगी फॉर द राइट थिंग. इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर देखने को मिलती है। और फिर प्रेडिक्टेबल सी एक स्टोरी शुरू होती है जहाँ पर एक अटैक होगा इस पर्टिकुलर interceptor के ऊपर, बेस के ऊपर, और उसको प्रोटेक्ट करना होगा। अब यहाँ पर बात ये आ जाती है कि किस अच्छे तरीके से मैडम ने वो जज्बा दिखाया है प्रोटेक्ट करने वाला एज अ फीमेल प्रोटैगनिस्ट, और एट द सेम टाइम जो हमें एक्शन सीक्वेंसेस दिखने वाले हैं क्या वो एट पार हैं जब हम किसी एक मेल प्रोटैगनिस्ट को देखते हैं। तो फर्स्ट थिंग फर्स्ट, जो हम किसी एक नॉर्मल मूवी एक्शन मूवी के अंदर देखते हैं मेल प्रोटैगनिस्ट को, वैसा एक्शन ठीक ठाक है, लेकिन थोड़ा कन्फाइंड स्पेस में ज़्यादा वी एफ एक्स यूज़ करा हुआ दिखता है आपको। और जो चीज़ यहाँ पर थोड़ी सी जो आपको खलेगी वो ये लगेगी कि एक्शन सीक्वेंसेस में कट्स बहुत सारे सारे हैं, तो जो प्रिपरेशन चाहिए थी जे जे के कैरेक्टर को, जो दूसरा अलेक्जेंडर का कैरेक्टर है जो यहाँ पर आके ब्रीच करता है, उसको डिफीट करने के लिए वो प्रिपरेशन लेवल आपको थोड़ी सी मिसिंग लगती है। कट्स बहुत ज़्यादा लगने लग जाते हैं, तो उनके अंदर फिजिकल स्ट्रेंथ तो लगती है, आप देखोगे कि वो फिजिकली बहुत ज़्यादा फिट है madam, but the same time जो फिटनेस उनके डायलॉग डिलीवरी के अंदर दिखनी चाहिए थी, एक्सप्रेशन में दिखनी चाहिए थी, फाइट्स के अंदर भी एक फियर की भावना होती है, एक जज्बे की भावना होती है, वो जो भावना है वो चेहरे पे बिल्कुल फ्लैट थोड़ी सी आपको लगती हैं। डायलॉग्स भी कोई नॉन इफेक्टिव से हैं। दूसरा थोड़ा सा फ़नी फ़नी चीज़ें भी होती रहती हैं कि अचानक से इतने सीक्रेट बेस के ऊपर अलेक्जेंडर के पास इतना ईजी एक्सेस कैसे हो जाता है। हालांकि उसके भी कुछ लिंकेजेस डिफाइन करने की कोशिश करी गई है, लेकिन फिर भी थोड़ा ईजी हो जाता है जो उसके साथ चंगू मंगू भी आते हैं मारने के लिए, वो चंगू मंगू इतनी ईजीली कैसे घुस जाते हैं। और जिस तरीके से वो घुस तो जाता है बट वो फिर एक डोर के पीछे स्टक हो जाता है और आप उस उस सीन को देखते रह जाते हो कि किस तरीके से मैडम ने इसको सिचुएशन को कंट्रोल कर लिया। At the end of it आपको डिससेटिस्फैक्शन लगती है कि जो रोल ऑफ मैडम है वो थोड़ा और सॉलिड होना चाहिए था एज अ पर्सनैलिटी, ना कि एज अ फिजिकल स्ट्रेंथ। तो थोड़ा सा डिससेटिस्फाइंग हो जाता है। बट हैविंग सेड दैट, ऐसा नहीं है कि मूवी बेकार है, ये मूवी ओके ओके है। अगर आपके पास कुछ देखने के लिए नहीं है और आपको ऐसा लगता है कि फीमेल प्रोटैगनिस्ट मूवी देखने में मज़ा आता है, तो आप ये कह सकते हो कि हाँ, it is far better than let's say Dhaakad, but still it is not very well executed. ये uh, कोई एटॉमिक ब्लॉन्ड ब्लॉन्ड वाले जोन के अंदर तो नहीं, किल बिल वाले के जोन के अंदर तो नहीं जाती है, जहाँ पर आपको फीमेल कैरेक्टर का दर्द महसूस होता है, जिसकी वजह से मेरा मूवी शूवी स्कोर इसके लिए रहेगा बी। अगर कुछ नहीं है और देखने के लिए, जैसे आज कुछ मेरे पास नहीं था देखने के लिए, आपने चला ली, तो आगे पीछे का अगर नामकरण हटाओगे तो मैक्सिमम से मैक्सिमम आप एक घंटा दस मिनट में इसको ख़त्म कर लोगे। तो जल्दी मिलते हैं एक और रिव्यू के साथ। Don't forget to subscribe the channel which is movie Shuvie. Bye bye.